सो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल success Rojgar में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे बिहार ब्लॉक यानी प्रखंड स्तर पे ये भर्ती निकाली गई है केवल मैट्रिक और आठवीं पास के आधार पे, जिसका ऑफिशियल Notification आप सभी लोग देख सकते हैं यहाँ पे जारी किया गया है। और पद के बारे में अगर बात करें तो विकास मित्र की है, जिसमें महिला पुरुष दोनों आवेदन कर सकते हैं। कौन कौन व्यक्ति इसमें आवेदन कर सकते हैं और कैसे आवेदन करना है, कंप्लीट प्रोसेस आज की इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी आपको देंगे। और इसके लिए आपको समकक्ष क्या क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, आवेदन जो है आपको ऑफलाइन से भरा जाएगा या ऑनलाइन के माध्यम से भरा जाएगा, योग्यता इसके लिए आपको क्या होना चाहिए, चयन किस तरीके से होगा और आयु सीमा क्या रहेगी। और सबसे बड़ी बात दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि ये बिहार के डिस्ट्रिक्ट वाइज भर्ती है, तो आपको कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आपको एक इंपॉर्टेंट जानकारी देना चाहते हैं कि इस चैनल पर बिहार सरकार की जो भी वैकेंसी की अपडेट आती है तो उसका अपडेट आपको मिलता ही रहता है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है तो ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे आपको हर एक छोटी बड़ी अपडेट, साथ में आपको लाइव सपोर्ट सिस्टम भी दिया गया है, जिससे आप इजीली चैट करके हमसे जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को बिना देरी किए शुरू करते हैं। सो सबसे पहले यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं दोस्तों कि हम लोग आ चुके हैं इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म है उस पर। यहाँ पे लिखा गया बिहार महादलित विकास मिशन विकास मित्र नियोजन हेतु आवेदन पत्र, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे बात करें कि इस आवेदन फॉर्म को भरने के बाद आपको कहाँ पे जमा करना होगा और कब तक ये फॉर्म को जमा करना है। यहाँ पे कार्यालय द्वारा भरा जाएगा, जो कि यहाँ पे बताया कार्यालय द्वारा भरा जाएगा, जो कि यहाँ पे आपको ये सारा चीज़ छोड़ देना है। इसके बाद यहाँ से आपको भरने का भरना है, जिसमें आवेदक या आवेदका का नाम, जिसमें महिला पुरुष दोनों आवेदन कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया। इसके बाद पिता या पति का नाम, माता का नाम, महादलित जाति का नाम, जो कि आगे आपसे शेयर करूंगा। यहाँ पे आपको पासपोर्ट साइज का फोटो आपको चिपकाना है। इसके बाद जन्मतिथि, दिन, मंथ मंथ और ईयर यहाँ पे आपको डालना है। उम्र जो कि एक छः दो हज़ार तेरह को जो कि यहाँ पे आपको बताया गया, तो वो उस हिसाब से आप यहाँ पे डालेंगे। स्थानीय पता यहाँ पे सारी चीज़ डालने के बाद आपको क्या करना है कि इस आवेदन फॉर्म को जमा करना है। जमा कहाँ पे करना है वो सबसे पहले बात करेंगे। यहाँ पे एक चीज़ नोट में बताया गया है कि आवेदन पत्र के साथ निम्न दस्तावेज की सत्यापित, जो कि राजपत्रित पदाधिकारी या सरकारी विद्यालय के प्रधानाध्यापक या उच्च विद्यालय के शिक्षक द्वारा छाया प्रति संलग्न करें, जो कि यहाँ पे जो जो डॉक्यूमेंट का बताया गया है वो चीज़, जैसे कि मैट्रिक या समकक्ष परीक्षा का अंक एवं प्रमाण पत्र या आठवीं पास का विद्यालय प्रत्याग पत्र, जो कि आपको इसका फोटोकॉपी लगाना है। इसके बाद दूसरा जाति प्रमाण पत्र और तीसरा आवासीय प्रमाण पत्र, ये तीनों डॉक्यूमेंट का आपको फोटोकॉपी इसका इस आवेदन फॉर्म के साथ आपको जमा करना होगा। जमा कहाँ पे करना है वो आपसे आगे शेयर करेंगे। और यहाँ पे जो बताया गया विकास मित्र नियोजन के लिए आवेदन पत्र की प्राप्ति रसीद, यहाँ से जो है आपको ये प्राप्ति रसीद दे दिया जाएगा आपको उस कार्यालय में जहाँ पे आप ये जमा करेंगे। सो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
सो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो वैकेंसी का अपडेट है कटिहार डिस्ट्रिक्ट के तरफ से आया हुआ है, जिसमें बताया गया है कि कार्यालय अनुमंडल पदाधिकारी कटिहार विकास मित्र के रिक्त पदों पर नियोजन के संबंध में सूचना, जो कि यहाँ पे बताया गया है। ये भर्ती कैसे निकाली गई है वो आपसे क्लियर बताते हैं। यहाँ पे लिखा गया कि एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि सदर अनुमंडल कटिहार अंतर्गत प्रना प्राणपुर प्रखंड में कुल एक विकास मित्रों का पद मृत्यु या त्याग पत्र के कारण रिक्त है। यानी कि इसमें जो बताया गया, ये जो एक पद निकाला गया विकास मित्र की, जिसमें बताया गया कि इस पे जो कार्यरत थे पहले से, उसका क्या है कि इसमें मृत्यु या त्याग पत्र दे दे दिए होंगे, इसके कारण यहाँ पे एक पद जो कि खाली है, तो इसी एक पद को भरने के लिए यहाँ पे ये फॉर्म निकाला गया है। और ये आगे बताया गया कि रिक्त पदों के विरुद्ध नियोजन हेतु संबंधित पंचायत के महादलित बहुलता प्राप्त मुसहर जो कि सामान्य जाति के अभ्यर्थी से सूचना प्रकाशन की तिथि से दिनांक 30/5/2022 तक प्रखंड मुख्यालय में कार्य कार्यालय अवधि में आवेदन पत्र किया जाना है। आवेदन पत्र का प्रपत्र बिहार महादलित विकास मिशन के वेबसाइट www.mahadalitmission.org पर उपलब्ध है। रिक्त पदों की विवरण जो कि यहाँ पे निम्नवत है। जिला आप सभी लोगों ने देख ही लिया कि कटिहार है और अनुमंडल जो कि कटिहार। तो आप सभी लोगों को बताना चाहेंगे कि इसका जो आवेदन फॉर्म है हमारे टेलीग्राम चैनल में आपको ईजिली प्रोवाइड करा दिया जाएगा, तो उसको जरूर ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे आपको चैट सपोर्ट का भी सुविधा दिया गया है। साथ में अगर आपको कोई भी डाउट है तो वहाँ पे मेरा मोबाइल नंबर जो कि पिन किया हुआ है, तो उस पर आप इजीली हमसे व्हाट्सएप पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे बताया गया है कि प्रखंड जो कि प्राणपुर, जैसा कि बताया ही पहले, बरझल्ला यहाँ पे पंचायत है और एक पद रिक्त है आरक्षण कैटेगरी से यहाँ पे मुसहर सामान्य की है, जिसमें योग्यता के बारे में बताया गया कि मैट्रिक में सर्व सर्वाधिक अंक प्राप्त करने वाले का चयन किया जाएगा। मैट्रिक पास अभ्यर्थी नहीं मिलने पर नॉन मैट्रिक नौवीं पास, आठवीं पास, सातवीं पास, छठी पास और पाँचवीं पास का नियोजन किया जा सकेगा। महिलाओं के लिए शैक्षिक योग्यता नहीं मिलने पर साक्षर रहने पर भी चयन किया जा सकेगा, जैसा कि यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं, जैसा कि यहाँ पे बताया गया है www.mahadalitmission.org पे आप सभी लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको इजीली सारी जानकारी मिल जाएगी। किसी भी तरह का कोई भी डाउट है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। इसके बाद आप हमसे जो मेरा डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है टेलीग्राम चैनल का, तो उसको ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ पे मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है जिस पे आप इजीली हमसे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि वहाँ पे कॉल नहीं कीजिएगा, only for WhatsApp support system आपको दिया जाएगा। सो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि ये सारी जानकारी आपको पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हम मिलते हैं इस तरह के एक और नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ। जय हिंद।